हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज है 9 अप्रैल 2020। आइए आज की हम देखते हैं इम्पोर्टेंट करेंट अफेयर्स। सबसे पहले पीआईबी पे नज़र डालते हैं तो पीआईबी में हालांकि ये स्कीम कुछ दिन पहले कोरोना वायरस के प्रकोप से बचाने के लिए लोगों को लॉन्च की गई थी ताकि उनकी कुछ सहायता की जा सके, तो ये फिर से न्यूज में थी, इसलिए हमने इस स्कीम को फिर से कवर किया है। देखते हैं प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना, तो इसके क्या मुख्य प्रावधान हैं, तो इसके बारे में जानते हैं। तो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के अंतर्गत 1.70 लाख, 1.70, एक दशमलव सात जीरो लाख करोड़ रुपए का पैकेज की अनाउंसमेंट वर्तमान सरकार के द्वारा की गई है। तो इसमें किया क्या जाएगा, 1.7 लाख करोड़ रुपए जो अनाउंसमेंट हुए हैं उनमें से जो हेल्थ वर्कर हैं, जैसे नर्सेज हो गई, डॉक्टर हो गए, या इसमें जो एनजीओ हैं, जितने भी हेल्थ वर्कर हैं उनको 50 लाख रुपए का इंश्योरेंस कव-, कवरेज प्रदान किया गया है। तो कितने का? 50 लाख रुपए का हेल्थ वर्कर को इंश्योरेंस कवरेज प्रदान किया गया है। दूसरा, अगले तीन माह तक, अगले तीन माह तक 5 किलो गेहूं या चावल और साथ ही 1 किलोग्राम दाल फ्री में उपलब्ध करवाई जाएगी। जो गरीब हैं उनको अगले 3 माह तक 5 किलो गेहूं या चावल और साथ में 1 किलो दाल फ्री में उपलब्ध करवाई जाएगी। अगला, 20 करोड़ महिला जनधन खाता में, 20 करोड़ महिला जनधन खाता में 500 रुपये प्रत्येक महीने ये अगले 3 माह तक भेजे जाएंगे। तो 500 रुपये जनधन अकाउंट जो महिलाओं के नाम हैं उनमें से लगभग 20 करोड़ महिलाओं को हर महीने 500 रुपये ये अगले 3 माह तक भेजे जाएंगे। अगला, मनरेगा, मनरेगा जो वर्कर थे उनकी मजदूरी को इंक्रीज किया गया है। अब अभी तक एक सौ बयासी रुपये मिलती थी तो इसी को 202 रुपये कर दिया गया है। तो मनरेगा वर्कर्स की मजदूरी जो, आ, पारिश्रमिक होता था उसको एक सौ बयासी रुपये से इंक्रीज करके 202 रुपये किया गया, जिससे तेरह दशमलव छः दो करोड़ परिवारों को लाभ पहुंचेगा। तेरह दशमलव छः दो करोड़ परिवारों को लाभ पहुंचेगा। इसके अलावा जो वरिष्ठ नागरिक हैं, जो गरीब हैं, गरीब वरिष्ठ नागरिक, गरीब विधवाएं तथा गरीब दिव्यांग, इनके लिए भी प्रत्येक माह 1000 रुपये अनुदान के रूप में प्रदान किए जाएंगे। इससे लगभग 3 करोड़ लोगों को लाभ पहुंचेगा। अगला, केंद्र सरकार ने राज्य सरकारों को, राज्य सरकारों को Building and construction workers welfare fund, building and construction workers welfare fund को निर्मित करने का, को स्थापित करने का आदेश दिया है ताकि कंस्ट्रक्शन वर्कर्स के हितों को सुनिश्चित किया जा सके, जिसमें इसमें राजमिस्त्री हो गए या अन्य जो आधारभूत ढांचे, मकान, इमारत, रोड इत्यादि गतिविधियों में लगे हुए हैं, यानी परिसंपत्ति का निर्माण करते हैं, उनके लिए कहा कि building and construction workers welfare fund का को स्थापित किया जाए। ये केंद्र सरकार ने राज्य सरकारों को क्या दिया है, आदेश दिया है। इसके अलावा जो एलपीजी, प्रधानमंत्री एलपीजी गैस सिलेंडर है, ये मुफ्त में उपलब्ध करवाए जाएंगे। इसमें यानी इसमें जो चार्ज लगता है रिफिल के लिए वो आपका नहीं लिया जाएगा। तो ये आपको ध्यान रखिएगा, ये है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना। अगला देखते हैं, ट्राइफेड ने जनजाति संग्राहकों द्वारा, जो ट्राइबल कलेक्टर्स होते हैं, आगे हम देखेंगे, जनजाति संग्राहकों द्वारा अपना काम सुरक्षित रूप से जारी रखने के लिए यूनिसेफ के सहयोग से सेल्फ हेल्प ग्रुप यानी स्वयं सहायता समूह के लिए एक डिजिटल अभियान की शुरुआत करेगा। तो आपके लिए इम्पोर्टेंट ये नहीं है कि ये भी पूछा भी जा सकता कि हाल ही में जो सेल्फ हेल्प ग्रुप के लिए सेल्फ हेल्प ग्रुप के लिए जो कि जनजाति संग्राहकों के लिए काम करते हैं, उनकी काम को सुरक्षित करने के लिए डिजिटल अभियान शुरू करेगा कौन? तो इसका आंसर होगा ट्राइफेड। किसके सहयोग से? क्या डब्ल्यू एच ओ के? नहीं, ये यूनिसेफ के माध्यम से शुरू किया जाएगा। तो इम्पोर्टेंट आपका यहाँ ट्राइफेड है। ट्राइफेड की फुल फॉर्म होती है tribal cooperative marketing, TRIFED cooperative marketing development federation of India. क्या फुल फॉर्म होती है ट्राइफेड की? Tribal cooperative marketing development federation of India. एक बार फिर से रिपीट करते हैं, tribal cooperative marketing development federation of India. इसकी स्थापना 1987 में की गई थी। कब की गई थी? ट्राइफेड एक्ट 1987 के में की गई थी। तो जब पीछे भी डिस्कस कर चुके कि जब एक्ट किसी पार्लियामेंट के एक्ट के माध्यम से कोई बॉडी स्थापित की जाती है तो उसी को स्टैट्यूटरी या सांविधिक बॉडी या निकाय कहा जाता है। तो ट्राइफेड क्या है? उन्नीस सौ सत्तासी में स्थापित एक सांविधिक निकाय या स्टैट्यूटरी बॉडी है। ये नेशनल लेवल की सर्वोच्च संगठन है, नेशनल लेवल अपेक्स ऑर्गेनाइजेशन है और यह मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स जनजाति मामलों के मंत्रालय के अंतर्गत काम करता है। ये यह जनजाति जो लोग हैं जो वनों में रहते हैं, जंगल जमीन और पानी को अपना संपत्ति या वन संपदा या अपनी संपत्ति मानते हैं और उसी पर ये अपनी जीविका का निर्वहन करते हैं, उन्हीं को जनजाति के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। तो इसका अगर हम जाने ट्राइफेड का हेडक्वार्टर्स कहाँ, तो ये नई दिल्ली में है और साथ ही इसके तेरह भारत के विभिन्न जनजाति क्षेत्रों में रीजनल ऑफिस भी खोले गए हैं। तो तेरह रीजनल ऑफिस हैं, एक हेडक्वार्टर्स है जो कि नई दिल्ली में स्थित है। ये क्या करती है ट्राइफेड? ये जनजाति जनजाति जो एस टी शेड्यूल्ड ट्राइब्स है उनके उनके वेलफेयर के लिए कार्य करती है। तो यहाँ एक और आया कि इसमें जो एस टी समुदाय के लोग होते हैं वो आपके जो वन इसी को माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस लघु वनोपज के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ इम्पोर्टेंट है, यानी आपका लघु वनोपज उत्पाद या वनोपज उत्पाद क्या है, माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस किसे कहा जाता है। तो इसमें जो आ, जंगल के पेड़ पौधे या जड़ी बूटियों के माध्यम से या अन्य उत्पादों के माध्यम से, जैसे टिम्बर के अलावा नॉन टिम्बर जो फॉरेस्ट प्रोड्यूस होते हैं, जो नॉन टिम्बर फॉरेस्ट प्रोड्यूस होते हैं उन्हीं को माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस कहा जाता है। जैसे तेंदू के पत्ते से पत्तल बनाना, बहुत सारी जनजातियां इसमें लगी हुई हैं, महुआ या कई अन्य प्रकार की औषधियाँ हैं, इनका क्या करती है, सृजन करती है, तो उनकी जीविका इसी पर निर्भर रहती। तो फा, माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस के माध्यम से इनकी, यानी जो जनजाति लोग हैं, इनकी जीविका का जीविका का निर्वहन होता है। तो सरकार भी इसके लिए ट्राइफेड के माध्यम से उनके हितों को सुनिश्चित करने का प्रयास करती है। अब हम बात कर लेते हैं, यहाँ यूनिसेफ आया है, तो यूनिसेफ ये संयुक्त राष्ट्र संघ की एक बॉडी या निकाय है। यूनिसेफ की फुल फॉर्म होती है United Nations Children Fund, United Nations Children's Fund. इसकी स्थापना 11 दिसंबर 1946 को हुई थी। तो अगर यूनिसेफ की स्थापना पूछे तो 11 दिसंबर 1946 को हुई थी और इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क है। इसका मुख्यालय कहाँ है? न्यूयॉर्क है। अगला हम देखते हैं, अगला ये न्यूज में था प्रधानमंत्री वन धन योजना, क्योंकि इस समय काफ़ी जो जनजाति लोग हैं जो लघु वनोपज उत्पाद पर निर्भर हैं, उनके लिए बहुत सारी समस्याएं आ रही हैं। तो अभी इनके एमएसपी को घोषित किए जाने का यानी अनाउंसमेंट हुआ कि इसका सुचारू रूप से इसे लागू किया जाए जो लघु वनोपज उत्पाद हैं। इसलिए प्रधानमंत्री वनधन योजना चर्चा में रही है और पीआईबी में रही, तो हम इसको डिस्कस कर लेते हैं। प्रधानमंत्री वनधन योजना की बात करें तो जाहिर सी बात है मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के माध्यम से लॉन्च की गई है। तो जनजातीय मामलों के मंत्रालय के माध्यम से प्रधानमंत्री वनधन योजना को लॉन्च किया गया है। और कब ये लॉन्च हुई तो अंबेडकर की जयंती पर 14 अप्रैल 2018 को, 14 अप्रैल 2018 को, ये 18 में लॉन्च हुई थी दो साल पहले, तो 14 अप्रैल 2018 को प्रधानमंत्री के द्वारा छत्तीसगढ़ के बीजापुर नामक स्थान पर, छत्तीसगढ़ के बीजापुर नामक स्थान पर इस यानी योजना को लॉन्च किया गया था। इसमें क्या किया जाएगा, ये वैल्यू एडिशन मूल्यवर्धन जो उत्पाद होते हैं उनका प्रोसेसिंग के माध्यम से क्या किया जाएगा, प्रसंस्करण के माध्यम से मूल्यवर्धन किया जाएगा, ताकि जो जनजाति व्यक्ति हैं उनको अधिक से अधिक उनके लघु वनोपज का मूल्य दिलाया जा सके, ताकि उनकी जीविका पर किसी प्रकार के संकट न आने पाए। तो इसमें किया क्या जाएगा, वन धन विकास केंद्र की स्थापना की जाएगी। क्या किया जाएगा, भारत के विभिन्न जनजातीय क्षेत्रों में वन धन विकास केंद्र की स्थापना की जाएगी और इसमें ट्रेनिंग तथा टेक्निकल असिस्टेंस यानी प्रशिक्षण व तकनीकी सहायता ट्राइफेड के द्वारा प्रदान की जाएगी। ट्राइफेड इसके पहले ऊपर वाले में हमने डिस्कस कर चुका कर लिए हैं। आगे देखते हैं। अगला है किसान वैज्ञानिक द्वारा विकसित गाजर की बायोफोर्टिफाइड बायोफोर्टिफाइड किस्म मधुबन गाजर। तो ये पूछा जा सकता कि मधुबन क्या है, जो कि आपकी पीआईबी में भी ये थी, तो मधुबन एक गाजर की क्या है, किस्म है। तो मधुबन गाजर किसानों को लाभ पहुंचा रही है। तो हम जान लेते हैं कुछ विशेषताएं मधुबन गाजर की। तो ये मधुबन गाजर को विकसित किसने किया है, तो ये गुजरात के जूनागढ़ जिले के, गुजरात के जूनागढ़ जिले के एक किसान वैज्ञानिक हैं जिनका नाम है श्री वल्लभ भाई वसरम भाई मरवानिया। श्री वल्लभ भाई वसरम भाई मरवानिया, श्री वल्लभ भाई वसरम भाई मरवानिया के द्वारा इसे विकसित किया गया है। और इसी आ, इनके योगदान के लिए 2019 में इन्हें पद्मश्री से भी नवाजा जा चुका है। तो इसकी हम कुछ विशेषताएं जान लेते हैं। तो इसमें बीटा कैरोटीन, बीटा कैरोटीन व लौह तत्व की मात्रा अत्यधिक होती है और इसका औसत पैदावार जो होता है, एवरेज प्रोडक्शन होता है, प्रति हेक्टेयर 40 से 50 टन तक होता है। कितना? 40 से 50 टन तक होता है। अभी चर्चा में क्यों है? क्योंकि एक संस्था है नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन यानी एन आई एफ।
नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन के द्वारा इसका परीक्षण भी किया गया, जिसमें भी पाया गया कि ये जो मधुबन गाजर है इसका पैदावार अत्यधिक ज़्यादा है, तो इसे व्यापक स्तर पर यानी पूरे भारत में प्रचारित प्रसारित किया जाना चाहिए। तो नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन के बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। तो यह एक स्वायत्त निकाय या ऑटोनॉमस बॉडी है और यह ministry department of science tech के अंतर्गत आती है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के अंतर्गत इसे स्थापित किया गया है। इसकी स्थापना 2000 में की गई थी और इसका मुख्यालय अहमदाबाद गुजरात में स्थित है। तो ये कहाँ स्थित है? नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन ये अहमदाबाद गुजरात में स्थित है। इसमें किया क्या जाता है? तो इसमें आपका इंस्टीट्यूशनल सपोर्ट प्रदान किया जाता है पूरे देश में इनोवेशन, जमीनी स्तर पर इनोवेशन को प्रमोट करने के लिए जो इनोवेशन में लगा हुआ है उसके लिए स्केल अप कर रहा है, यानी इनोवेशन को ग्रास रूट जमीनी स्तर पर इनोवेशन जो किसान हैं या अन्य किसी के अंदर ऐसा स्किल्ड है जिसके माध्यम से वो देश में अपना योगदान देना चाहता है, तो उसी को प्रमोट करने के लिए नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन की स्थापना की गई है। अगला हम देख लेते हैं, ये आपका बार बार पीआईबी में आता रहता है एक अधिनियम, इस समय काफ़ी कोरोना वायरस के प्रकोप के कारण काफ़ी चर्चा में रहता है, उसी का नाम है एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट 1955। तो सीधे क्वेश्चन पूछा जा सकता इसके प्रमुख प्रोविजन क्या हैं और फैक्चुअल टाइप भी क्वेश्चन बन सकता कि एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट अनिवार्य वस्तुएँ अधिनियम 1955 का है, उनमें किन किन चीज़ों को शामिल किया गया है। तो इसमें IAS PCS दोनों में क्वेश्चन इसके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी दो चीज़ों को और शामिल किया गया है। तो इसमें हम जान लेते हैं, आपको एक मोटा मोटा आइडिया होना चाहिए कि इसमें किस किस को शामिल किया गया। तो ड्रग्स को शामिल किया गया है, ध्यान रखिएगा। एसेंशियल कमोडिटीज में ड्रग्स आती है, फर्टिलाइजर उर्वरक आता है, उसके बाद पल्सेस दालें आती हैं और एडिबल ऑयल्स, एडिबल ऑयल ध्यान रखिएगा खाने वाला तेल इसमें आता है, खाद्य तेल आता है। उसके साथ ही तो क्या क्या हो गया, ड्रग्स हो गया, फर्टिलाइजर्स हो गया, पल्सेज हो गया यानी दवाएं हो गया, उर्वरक हो गया, दालें हो गया और खाने वाला तेल हो गया, खाद्य तेल हो गया। उसके बाद पेट्रोलियम व पेट्रोलियम प्रोडक्ट, जितने भी पेट्रोलियम हैं उससे पेट्रोलियम उत्पाद जो भी बनाए जाते वो सभी इसी में आते हैं। तो हमने फिर से एक बार रिपीट करते क्या क्या इसमें शामिल है। तो इसमें ड्रग्स औषधियाँ शामिल है, फर्टिलाइजर शामिल है, पल्से दाल शामिल है और एडिबल ऑयल खाने वाला तेल शामिल है, पेट्रोलियम व पेट्रोलियम उत्पाद को शामिल किया गया। और इसके साथ अभी 14 मार्च 2020 को दो उत्पाद और शामिल किए गए, उन्हीं का नाम है, ये ध्यान रखिएगा, मास्क तथा सैनिटाइजर। मास्क तथा सैनिटाइजर को भी इसमें शामिल कर लिया गया है। और प्रश्न ये है कि अब ये कमोडिटी जो एसेंशियल कमोडिटीज हैं इनको शामिल कौन करता है, हटाता कौन है? तो इसमें भारत मंत्र सरकार के अंतर्गत एक मंत्रालय है, मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर्स, उपभोक्ता मामलों का मंत्रालय, उसी के द्वारा एसेंशियल कमोडिटीज में उत्पादों को शामिल किया जाता व हटाया जाता है। अब आपका ये क्लियर हो गया होगा। अब एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट 1955 कुछ भी आपका आए तो क्वेश्चन आप कर सकते हैं। अगला देख लेते हैं समाधान चैलेंज। समाधान चैलेंज ये काफ़ी चर्चा में रहा है, पीआईबी में भी रहा और मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो समाधान चैलेंज क्या है, तो इसको किसने डेवलप किया है समाधान चैलेंज? तो ये A I C T E, A I C T E, All India Council for Technical Education, A I C T E, All India Council for Technical Education ने इनोवेशन सेल एक है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी के अंतर्गत है, यानी मानव संसाधन विकास मंत्रालय के अंतर्गत एक इनोवेशन सेल है। तो इसको ए आई सी टी ई ने इनोवेशन सेल जो कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय के अंतर्गत है और साथ में फॉर्ज तथा इनोवेसिया क्यूरिस, फॉर्ज तथा इनोवेसिया क्यूरिस, ये हेल्थ सेक्टर का एक प्रकार के एंटरप्राइज है। तो ये फॉर्ज तथा इनोवेसिया क्यूरिस, तो ये फॉर्ज तथा इनोवेसिया क्यूरिस क्या है, हेल्थ सेक्टर का एक्सपर्टाइज है। तो उसके सहयोग से समाधान चैलेंज को लॉन्च किया गया। तो तीन हो गए इसमें लॉन्च करने में, ए आई सी टी है, इनोवेशन सेल है, फॉर्ज तथा इनोवेसिया क्यूरिस। तो तीन आपको ध्यान रखना, केवल ए आई सी टी के द्वारा इसे लॉन्च नहीं किया गया है, तो ये तीन के माध्यम से लॉन्च किया गया है। अब हम बात कर लेते हैं इसमें है क्या, तो ये है क्या, ये मेगा ऑनलाइन चैलेंज है। मेगा ऑनलाइन चैलेंज है जिसके अंतर्गत छात्रों की एबिलिटी को टेस्ट करने का प्रयास किया जाएगा और छात्रों की कौन सी एबिलिटी, इनोवेटिव स्किल, नवाचारी या नवीनमेष यानी स्किल या कुशलता को इसमें जांचा जाएगा। इनोवेशन छात्रों के अंदर, चूंकि कोरोना वायरस इस समय व्यापक स्तर पर अपना प्रचंड रूप दिखा रहा है, तो इसीलिए छात्रों को आमंत्रित किया गया है जो भी वो वैज्ञानिक क्षेत्र में इनोवेशन करना चाहते हैं, चाहे वो कोरोना वायरस हो या जो भी उनके आइडियाज हैं, अगर उसको वो प्रयोग करना चाहते हैं, इनोवेशन करना चाहते हैं, तो उसको इसी समाधान चैलेंज के अंतर्गत क्या किया जाएगा, संपन्न किया जाएगा। तो इस क्षेत्र में जो भी छात्र रुचि रखते हैं वो 14 अप्रैल 2020 तक अप्लाई कर सकते हैं। 14 अप्रैल 2020 तक जो भी छात्र इस क्षेत्र फील्ड में रुचि रखते हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। अगला देख लेते हैं कि हाल ही में दिल्ली सरकार ने five T plan corona virus या कोविड नाइन्टीन से निजात पाने के लिए फाइव टी प्लान को लॉन्च किया है। तो क्वेश्चन पूछेगा, हाल ही में फाइव टी प्लान को लॉन्च करने वाला कौन निकाय था? तो दिल्ली सरकार के द्वारा फाइव टी प्लान को लॉन्च किया गया है। अब बात कर लेते हैं फाइव टी में फाइव टी हैं कौन? तो पहला है टेस्टिंग। टेस्टिंग तो ये दिल्ली सरकार ने कहा है कि एक लाख रैपिड टेस्ट बनाए जाएं ताकि त्वरित जांच की जा सके। इसे आपका दिल्ली के जो संवेदनशील क्षेत्र हैं जहां पर कोरोना पॉजिटिव पाए जाने की पॉसिबिलिटी सबसे ज़्यादा है, वहां पर आपका रैपिड टेस्ट सेंटर स्थापित किए जाएंगे। इसमें निजामुद्दीन जैसे क्षेत्र इसमें शामिल हैं। अगला देखते हैं, दूसरा का ट्रेसिंग होनी चाहिए। तो पहला टेस्टिंग हो गया, दूसरा आपका क्या होना चाहिए, टेस्ट किया जाना चाहिए कि आपका जांच के बाद जो ट्रेसिंग होना चाहिए, और ट्रेसिंग के बाद इनको क्या किया जाए, क्वारंटाइन किया जाना चाहिए ताकि अन्य लोगों को जो पॉजिटिव केस पाए गए अन्य लोगों के संपर्क में वो ना आ सके और अन्य लोगों में ये वायरस ना फैल सके। तो पहला कहा टेस्टिंग आपका क्या होना चाहिए, टेस्टिंग। दूसरा कहा ट्रेसिंग, और ट्रेसिंग बाद तीसरे नंबर पर कहा कि ट्रीटमेंट अब किया जाना चाहिए जिनमें आपका कोरोना पॉजिटिव वायरस पाया गया है। अगला, दिल्ली सरकार ने कहा कि हमें दूसरे राज्यों से अलग थलग होकर काम करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि इस समय संपूर्ण देश को एकजुटता के माध्यम से टीम वर्क के साथ यानी करने की ज़रूरत है। हमें दूसरे राज्यों के द्वारा अगर अच्छा प्रयास इस क्षेत्र में किया जा रहा है तो हमें केंद्र सरकार व अन्य सभी राज्यों के साथ मिलजुल कर इससे निजात पाने के लिए प्रयास करना होगा। तो तीसरा कहा टीम, चौथा आपका है टीम वर्क। अगला कहा सबसे लास्ट वाला ट्रैकिंग तथा मॉनिटरिंग की जानी चाहिए। समय समय पर, ये नहीं कि एक बार आपका किसी में आपका केस आपका नॉर्मल हो गया यानी नेगेटिव, पहले पॉजिटिव था फिर नेगेटिव हो गया, लेकिन उसमें समय समय पर ट्रैकिंग व मॉनिटरिंग की जानी चाहिए ताकि आपका जो ये वायरस है फिर से ना पनप सके। तो ये पाँच टी की बात की है। तो कौन कौन हो गए? पहला टेस्टिंग हो गया, दूसरा ट्रे, ट्रे, ट्रेसिंग हो गया, तीसरा ट्रीटमेंट हो गया, चौथा टीम वर्क हो गया और पांचवा ट्रैकिंग एवं मॉनिटरिंग हो गया। अगला बात कर लेते हैं कि अभी एक सौ सत्तावनवीं वन फिफ्टी सेवन अल मैनाक के द्वारा, अल मैनाक के द्वारा क्या किया गया, एक अल मैनाक एक संस्था उसके द्वारा विजडेन, विजडेन क्रिकेटर पुरस्कार घोषित किए गए हैं। विजडेन क्रिकेटर पुरस्कार घोषित किए गए हैं। तो इसमें देख लेते हैं किसको क्या यानी पुरस्कार मिला है। तो आगे देखते हैं विश्व का सर्वश्रेष्ठ पुरुष क्रिकेटर किसे अनाउंस किया गया? तो विश्व का सर्वश्रेष्ठ पुरुष क्रिकेटर ये इंग्लैंड के बेन स्टोक्स को अनाउंस किया गया है। तो विश्व का सर्वश्रेष्ठ पुरुष क्रिकेटर कौन बने हैं? बेन स्टोक्स बने हैं। अब यहाँ आपको जानकर आपका ये जानना चाहिए कि इसके पहले कौन थे, तो भारतीय बल्लेबाज यानी विराट कोहली लगातार तीन सालों तक यानी विजडन के Wisden cricketer of the year घोषित किए गए थे। उनमें पुरुष वर्ग में विश्व के सर्वश्रेष्ठ पुरुष क्रिकेटर 2016, 17 व 18 तक विराट कोहली तीन साल लगातार रहे हैं और 2019 में यह खिताब किसे प्राप्त हो गया? इंग्लैंड के क्रिकेटर कौन? बेन स्टोक्स को प्राप्त हुआ है। ये दूसरे व्यक्ति हैं इंग्लैंड के जिन्हें विश्व का सर्वश्रेष्ठ पुरुष क्रिकेटर घोषित किया गया। इसके पहले 2005 में इंग्लैंड के ही एंड्रयू फ्लिंटॉफ को घोषित किया गया था। एंड्रयू फ्लिंटॉफ को 2005 में घोषित किया गया था। अब हम बात कर लेते हैं क्या भारत के विराट कोहली के पहले भी कोई इसमें क्रिकेटर शामिल हो पाए हैं, तो यानी तीन चांसेज और आए हैं जिनमें आपका क्या हुआ, इसमें शामिल किया गया है। तो दो हज़ार नौ आठ नौ में वीरेंद्र सहवाग को ये खिताब मिला था, 2008-9 में वीरेंद्र सहवाग को मिला था और 2010 में सचिन तेंदुलकर को। तो 2000, अब ऐसे अगर हम व्यक्ति वाइज लगाएं तो तीन व्यक्ति इसमें हैं जो शामिल हो पाए हैं। तो 2008 हुआ 9 लगातार दो वर्ष के लिए किसको? वीरेंद्र सहवाग को। फिर 2010 में सचिन तेंदुलकर को और 2016, 17, 18 तीन साल ये किसको? विराट कोहली को विश्व का सर्वश्रेष्ठ पुरुष क्रिकेटर घोषित किया गया था। अब हम बात कर लेते हैं कि इसमें महिला क्रिकेटर विश्व के सबसे सबसे सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर किसे घोषित किया गया, तो एलेक्स पेरी, ऑस्ट्रेलिया की एलेक्स पेरी को घोषित किया गया है। ट्वेंटी ट्वेंटी का सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर किसे घोषित किया गया, तो वेस्टइंडीज के आंद्रे रसेल को, वेस्टइंडीज के आंद्रे रसल को घोषित किया गया। अब प्रश्न ये है कि जो ये अल्मानैक है ये कब से शुरू हुआ संस्था, ये कब से घोषित कर रही है, तो ये 2003 से ये घोषित किया जा रहा है। कौन? यही आपका विजडन पुरस्कार। विजडन पुरस्कार 2003 से, से घोषित हो रहे हैं और पहली बार 2003 के 2004 में घोषित किए गए थे और पहले व्यक्ति थे, ये भी आपको हर चीज़ का पता होना चाहिए क्योंकि कई बार क्वेश्चन वो फर्स्ट वाला पूछ लेता। तो पहले व्यक्ति थे कौन? ऑस्ट्रेलिया के रिकी पोंटिंग। ऑस्ट्रेलिया के रिकी पोंटिंग को 2003 का सर्वश्रेष्ठ क्या खिताब यानी क्रिकेटर का मिला था। अगला हम देख लेते हैं, अभी एक इंटरव्यू छपा हुआ है किसका, अकबर अली का, जो कि बात कर रहे हैं ये अंडर 19 वर्ल्ड कप की। तो under 19 world cup most important है क्योंकि अंडर 19 वर्ल्ड कप ये आपका पाट चेप स्टूम में हुआ था। पाट चेप स्टूम जो कि दक्षिण अफ्रीका में है और इसमें भारत यानी दुर्भाग्य की बात यह रही कि भारत बांग्लादेश के हाथों हार गया। कौन हारा? भारत हार गया बांग्लादेश के हाथों। और पहली बार इस किताब को जीतने में कौन? बांग्लादेश सफल हुआ है। तो ये आज का इतना डिस्कशन हुआ। इसी के साथ अपनी बात समाप्त करते हैं। जय हिंद।